दोस्तों welcome back to the new video. आज की वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है। दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको nifty और bank nifty के इंपॉर्टेंस लेवल बताने वाला हूं और उसी के साथ nifty bank nifty को कौन से स्टॉक इंपैक्ट डाल सकते हैं, कौन सा ऐसा स्टॉक है जो जो कि bank nifty के साथ चल सकता है और कौन सा ऐसा स्टॉक है जो कि nifty के साथ चल सकता है, मैं आपको आज की वीडियो में बताने वाला हूं। तो वीडियो की बहुत इंटरेस्टिंग दोस्तों, वीडियो को आप एंड तक देखिएगा क्योंकि एक एक पॉइंट मैंने टू the point explain किया है और मैं आपको टेलीग्राम स्टॉक्स और यूट्यूब स्टॉक्स के परफॉर्मेंस भी बताऊंगा। दोस्तों अगर आप stock market के डेली अपडेट्स चाहते हैं और फ्री ऑफ कॉस्ट ट्रेड्स चाहते हैं लाइव मार्केट में, तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल में ज्वाइन हो सकते हैं जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने दे रखा है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को। वीडियो का एम रखते हैं 2500 लाइक।
अगर हम bank nifty की जहां तक बात करें, देखो bank nifty एक रेंज में फंस चुका है। ऑलराइट, यहाँ पे आप क्लियर कट देख सकते हैं कि ये जो रेंज बना हुआ है, ऊपर साइड कितना है रेंज 34,760 का, नीचे साइड है 34,480 का। इन रेंज के बीच में फंस गया हमारा bank nifty और एक रेजिस्टेंस के देखो पास भी है हमारा bank nifty. Now it is, देखो प्रेफरेबल क्या रहेगा जब ये ब्रेकआउट या तो ब्रेकडाउन दे दे, समझदारी इसी में होगी, ठीक है। और इसमें जैसे ही ऊपर या तो नीचे साइड मूवमेंट आएगा, जैसे ही ब्रेकआउट और ब्रेकडाउन आएगा, एक बढ़िया हमको तगड़ा मोमेंटम देखने को मिलेगा। हम bank nifty को बाय करके चलेंगे 34,760 के ऊपर, ठीक है। एसएल रखेंगे 34,690 का। ऑलराइट, अगर हम बात करें टारगेट की तो जो हमारा पहला टारगेट होगा वो होगा 34,860 का, सेकंड टारगेट होगा 34,960 का एंड थर्ड टारगेट होगा 35,000 का, ठीक है। अगर ये लेवल हमको टूटता हुआ दिखता है तो फॉर श्योर, अगर ये लेवल टूटता है ना फिर bank nifty फिर निकल जाएगा 36,000 के लिए पक्का, मैं आपको बता रहा हूं। अब मान लीजिए ऐसा नहीं हुआ, हम एक अनुमान लगा रहे हैं, अगर मान लीजिए ऐसा नहीं हुआ, राइट, और नीचे साइड हमारा लेवल 34,460 का लेवल टूट जाता है, सॉरी 60 नहीं, 34,485 का लेवल अगर तोड़ देता है, ये आप सपोर्ट देख पा रहे हैं, इधर सपोर्ट, इधर सपोर्ट, इधर सपोर्ट, इधर सपोर्ट, अगर लेवल टूटता है तो आप शॉर्ट करके चल सकते हैं। जो आपका फर्स्ट टारगेट होगा वो होगा 34,380 का, ठीक है। जो आपका सेकंड टारगेट होगा वो होगा 34,280 का। ये दो टारगेट होंगे bank nifty में सेलिंग साइड में। ऑलराइट, सो हम यहाँ पे वेट करेंगे। देखो समझदार इंसान कभी भी यहाँ पे वेट करेगा। अब मैं यहाँ पे ना देखो रिस्क नहीं लेना चाहता, राइट। अब यहाँ पे आप रिस्क मत लीजिएगा कि अरे यहाँ तो आपने बाय कर लिया, मान लीजिए अगर आपने बाय कर लिया किसी वजह से, आपको लगा कि ऊपर जाएगा, फटाक से नीचे आ गया तो क्या करेंगे आप? हो सकता है आपने तुरंत बाय कर लिया किस होप में कि ऊपर जाएगा, अगर नीचे आ गया तो क्या करेंगे? <laughs> या मान लीजिए अगर आपने यहाँ पे बाय कर लिया, सॉरी अगर मान लीजिए यहाँ पे सेल कर दिया, फटाक से ऊपर भाग गया तो क्या करेंगे? तो दोनों सिचुएशन हो सकती हैं आप लॉजिकली अगर हम सोचें तो, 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 तो it is better to avoid, right, and wait करेंगे हम ब्रेकआउट या तो ब्रेकडाउन होने का फॉर श्योर, ठीक है। और देखो फ्राइडे के सेशन में अच्छा हमको मोमेंटम मिल रहा था, बट लास्ट में थोड़ा प्रॉफिट बुकिंग आई हमको देखने को मिला, ठीक है। हम जान चुके हैं bank nifty का व्यू। bank nifty नीचे जाएगा तो हमारा कौन से कौन सा स्टॉक है जो कि नीचे जाएगा, जो कि सपोर्ट कर सकता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं एक्सिस बैंक, ठीक है। एक्सिस बैंक अगर आ, क्या कहते हैं, हमारा अगर bank nifty नीचे जाएगा तो फॉर श्योर हमारा एक्सिस बैंक भी नीचे जाएगा, क्योंकि एक्सिस बैंक ने सपोर्ट को ब्रेक डाउन कर दिया है, ठीक है। तो हम आराम से एक्सिस बैंक को शॉर्ट करके चलेंगे दस मिनट के चार्ट पे, यानी फॉर श्योर हमारा bank nifty को सपोर्ट करेगा। ये देख रहे हैं आप, ये ब्रेक डाउन कर चुका है, ठीक है, सारे सपोर्ट को। Have look इधर इधर, ठीक है। तो हम सेल करके चलेंगे एक्सिस बैंक को 710 के नीचे लगातार, अगर हमारा bank nifty सपोर्ट करता है तो। टारगेट कितने के लिए? 702 और 698 के लिए। ये दो टारगेट रहेंगे एक्सिस बैंक में। जानते हैं निफ्टी का व्यू। दोस्तों आप वीडियो को एंड तक देखिएगा, मैं आपको bank nifty में कौन सा कॉल ऑप्शन, कौन सा पुट ऑप्शन आपको आपको लेके चलना है मैं आपको बताऊंगा, राइट। निफ्टी के एनालिसिस जाने उससे पहले
दोस्तों अगर आप भी stock market में एक प्रोफेशनल ट्रेडर और इन्वेस्टर बनना चाहते हैं और अगर आप भी चाहते हैं एक्सपर्ट बनना इंट्राडे में, short term positional swing, long term futures and options में, तो दोस्तों Prabhat Trading Service आपके लिए लेके आई एक ऑनलाइन ट्रेनिंग क्लास जो कि स्टार्ट होने जा रहा है इलेवेंथ ऑफ अगस्त से। तो अगर आप ज्वाइन होना चाहते हैं दोस्तों आप इस बोर्ड लाइन दिए हुए नंबर पे हमको व्हाट्सएप करके अपनी सीट बुक करवा सकते हैं। दोस्तों जिस प्रकार से आप बिना इंजीनियरिंग की पढ़ाई की आप कभी इंजीनियर नहीं बन सकते, उसी प्रकार से आप मार्केट में बिना सीखे, बिना मार्केट को समझे आप कभी ट्रेडर और इन्वेस्टर नहीं बन सकते। तो यही हम आपको ऑफर प्रोवाइड कर रहे हैं। आप जल्द से जल्द अपनी सीट बुक करवाइए। और दोस्तों ज्यादा इंफॉर्मेशन पाने के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल में जुड़ सकते हैं, वहां पे हमने ट्रेनिंग का पूरा इंफॉर्मेशन दे रखा है। तो call it right now and book your seat.
दोस्तों अगर हम बात करें निफ्टी की, देखिए हिट द लाइक बटन जो हमने आपको बताया था कि निफ्टी अगर आपका पंद्रह हजार सात सौ अस्सी के ऊपर निकलता है तो आपको बाय करके चलना है, ठीक है। एग्जैक्टली हमको अच्छा मोमेंटम मिला, सात सौ अस्सी निकलने के बाद हमको निफ्टी में पंद्रह हज़ार आठ सौ साठ का लेवल हमको देखने को मिला फॉर श्योर, राइट। तो इसके लिए एक लाइक तो बनता है। अब देखिए, अब निफ्टी में लास्ट में प्रॉफिट बुकिंग आई है, आप जो जो कि मैं आपको बता रहा था कि देखो भाई फ्राइडे फैक्टर है, दोनों साइड मूवमेंट दे सकता है मार्केट, राइट। हुआ तो ये चीज़ें हुआ। अब लेकिन फिर से निफ्टी सपोर्ट पे आ चुका है। अब सुनिएगा, अब हम निफ्टी को बाय करके चलेंगे कितने के ऊपर, जब हमारा निफ्टी 15,810 के ऊपर निकलता है तो एसएल कितना होगा 15,780 का आपका आपको स्टॉप लॉस होगा। जो आपका टारगेट वन होगा वो होगा 15,870 का, सेकंड टारगेट होगा 15,900 का, थर्ड टारगेट होगा 15,920 या 30 का, ठीक है। ये है हमारा, क्योंकि फॉर श्योर अगर सस्टेन करता है ना तो ऊपर निकल जाएगा फिर से। मैं आपको बता दूं, अगर लास्ट में प्रॉफिट बुकिंग नहीं आई होती तो फॉर श्योर हमारा निफ्टी ऊपर ही जाते हुए दिखता, ठीक है, नीचे नहीं, मतलब हमको यहाँ पे नहीं मिलता, ठीक है। अच्छा, यहाँ पे देखो एक रेजिस्टेंस भी है, देख सकते हैं ये रेजिस्टेंस भी है। अगर ये सस्टेन करता है, जो कि देखो एक अटेम्प्ट में तो नहीं कर पाया, अगर चांसेस हैं, मतलब देखो मेरे को ऐसा फील हो रहा है कि अगर सेकंड अटेम्प्ट अगर होगा, क्लोज होगा, तो चांसेस हैं ऊपर जाने के। Let's see अब क्या होता है। अब हम कैंडल के क्लोज होने का वेट करेंगे, ठीक है। ये तो हो गया बाइंग साइड में। अगर क्या होता है, सपोर्ट टूट जाता है। सपोर्ट कितना है दोस्तों, 15,750 50 का। अगर लेवल टूट जाता है तो हमको शॉर्ट सेल करके चलना है 15,580 के एसएल के साथ, जो आपका टारगेट होगा 15,700 एंड 15,680 का आपका सेकंड टारगेट होगा। ये है रणनीति निफ्टी में। और देखो अगर मैं आपको डेली का चार्ट दिखाऊं, देखो देखो तो देखिए डेली के चार्ट पे ना यहाँ पे लगातार मेरे को दो बेरिश हैमर बन रहे हैं यहाँ पे, ये काइंड ऑफ, तो थोड़ा संकेत अच्छा नहीं है निफ्टी में, स्पेशली मेरे को bank nifty थोड़ा सा मजबूत लग रहा है as compare to Nifty. Alright दोस्तों, ये रणनीति है। बाकी देखो मैं बता दूं, हमारा निफ्टी आ, कब निकल जाएगा ऊपर के साइड रैली के लिए 16,000 पार के लिए, ठीक है। हमारा निफ्टी निकल जाएगा 15,920 के ऊपर, ठीक है। जैसे ही हमारा सस्टेन करेगा लेवल तो हमारा फिर निफ्टी 16,000, 16,200, 300 के लेवल के निकल जाएगा, राइट। निफ्टी में कौन से ऐसे स्टॉक हैं <coughs> जो कि आपको फॉलो अप करके चलने हैं, तो एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक को आप बाय करके चल सकते हैं कल के लिए, ठीक है। क्योंकि अगर आपका निफ्टी सपोर्ट करेगा तो हमारा एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक ऊपर जाएगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए आपका हैमर बन रखा है, राइट, और इधर लगातार एक और दो हैमर बन रखे हैं, ठीक है। तो हम बाय करके चलेंगे आ, कितने के ऊपर, 1224 के ऊपर। एसएल कितना होगा, 1215 का एसएल होगा, ठीक है। जो आपका टारगेट वन होगा वो होगा दोस्तों, इसका टारगेट मैं आपको टेलीग्राम ग्रुप पे, टेलीग्राम चैनल पे आपको बता दूंगा, ठीक है। दोस्तों अगर हम बात करें हमारे टेलीग्राम स्टॉक्स की, शानदार, हमने आपको बहुत बढ़िया प्रॉफिटेबल ट्रेड दिए थे लास्ट फ्राइडे के सेशन में। हमने आपको दिया था पहला इंटेलेक्ट डिजाइन अरीना, छप्पड़ फाड़ दिया इंटेलेक्ट डिजाइन अरीना ने, बहुत बढ़िया रिटर्न आपको दिया, राइट। हमने आपको फिर दिया list AU small finance bank, हमने आपको AU small finance bank bank buy के लिए दिया था, अच्छा रिटर्न मिला। आप जरूर जाकर देखिएगा, मैं डीपली नहीं जाना चाहता, वीडियो बहुत लंबी बन जाएगी। चंबल फर्टिलाइजर, अरे वाह, बहुत बढ़िया रिटर्न हमको मिला, 321 के आसपास हमने प्रॉफिट बुक किया। दोस्तों थोड़ा चंबल फर्टिलाइजर थोड़ा बहुत तेज निकल गया, माफी चाहूंगा मैं, ऐसा चीज़ें होते रहता है, ठीक है, एक दो स्टॉक मिल जाते हैं मेरे को ऐसे। और हमने फिर क्या दिया था आपको, जुबिलेंट फूड एग्जीक्यूट हुआ था और जुबिलेंट फूड में भी हमको अच्छा प्रॉफिट हुआ 10 से 12 रुपए का, ठीक है। तो ये थे हमारे प्रीवियस फ्राइडे के स्टॉक्स टेलीग्राम चैनल के। अगर आपको भी जुड़ना है, अगर आपको भी पाने हैं इस टाइप से प्रॉफिटेबल ट्रेड्स, तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल में जुड़ सकते हैं, लिंक के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। दोस्तों आइए हम थोड़ा जान लेते हैं कि हम कौन से कॉल ऑप्शन और पुट ऑप्शन को बाय करके चलेंगे। तो देखो हम फिफ्थ ऑफ अगस्त वाले कॉल ऑप्शन पुट ऑप्शन को लेके चलेंगे। अगर हमारा bank nifty निकलता है 34,760 के ऊपर, तो आराम से हम 34,700 का कॉल ऑप्शन उठा के चल सकते हैं। दोस्तों ये आपको आराम से मिल जाएगा 270 के आसपास, 260 के आसपास। एसएल होगा वो होगा 240 के आसपास का, ठीक है। जो आपका टारगेट होगा इसका वो होगा 300 का एंड 350 का, राइट। अगर ये ऊपर निकलता है तो हमारा bank nifty, अदरवाइज अगर bank nifty 34,480 के लेवल को तोड़ता है जो हमने डिस्कस किया अभी, तो आप आराम से 34,500 का पुट ऑप्शन लेके चल सकते हैं। या आपको 260 50 के आसपास मिल जाएगा, जो उसके टारगेट होंगे वो होंगे 300 एंड 370 के। तो दोस्तों ये कॉल ऑप्शन और ये पुट ऑप्शन आपको कल ध्यान रख के चलना है।
दोस्तों मैं आशा करके चलता हूं कि आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है
तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। और दोस्तों और दोस्तों अगर आप स्टॉक मार्केट के इंटरेस्टिंग फैक्ट्स जानना चाहते हैं तो आप हमको फॉलो कर सकते हैं फेसबुक और इंस्टाग्राम पे। तब तक के लिए मैं मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में। नमस्कार।